नमस्कार दोस्तों, मैं आपको सिखाने वाला हूँ हिंदी, उर्दू, मराठी किसी भी भाषा में टाइपिंग केवल पाँच मिनट बाद। बिल्कुल करे टाइपिंग बिना गलतियों के फटाफट, वो भी बिना इंटरनेट के। कई भाषाओं में आप टाइपिंग कर सकते हैं, हिंदी, उर्दू, मराठी, पंजाबी, तमिल, मलयालम, नेपाली, बंगाली, संस्कृत और बहुत सारी भाषाएँ। किसी भी भाषा में आप टाइपिंग कर पाएंगे, वो भी केवल पाँच मिनट के बाद। बस मैं आपको केवल पाँच मिनट में ऐसी चीज़ के बारे में बताऊंगा जिससे कि आप पाँच बहुत सारी भाषाओं में टाइपिंग कर सकते हैं, और वो भी बिना किसी गलती के और बिल्कुल फटाफट। तो आइए शुरू करते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, तो चूँकि आपको एक छोटा सा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा, छोटा सा सॉफ्टवेयर एक डाउनलोड करना होगा जिसके लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता होगी, और उसके अलावा बाद में आपको इंटरनेट की आवश्यकता बिल्कुल नहीं होगी, ये बिल्कुल ऑफलाइन है। तो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने का तरीका है कि आप अपने सिस्टम पे कोई भी ब्राउज़र खोल लें, गूगल क्रोम, या अपने यहाँ पे टाइप करें गूगल इनपुट टूल और इंटर कर दें। तो देखिए गूगल इनपुट टूल फर्स्ट जो आया है गूगल इनपुट टूल्स, उस पर हम क्लिक करेंगे। इस सॉफ्टवेयर को आप चाहे एक्सपी यूज़ कर रहे हो, विंडो सेवन यूज़ कर रहे हो, विंडो एट यूज़ कर रहे हो या टेन यूज़ कर रहे हो, फर्स्ट टाइम आप इंस्टॉल करोगे तो ईज़िली इंस्टॉल हो जाएगा, इसकी सेटिंग्स अपने आप हो जाएगी। परंतु आप इसे अनइंस्टॉल करके दोबारा फिर से इंस्टॉल करते हो तो इसकी सेटिंग्स नहीं होगी, अपने आप आपको पहले जैसी नहीं मिलेगी। तो यदि आप विंडो एट और टेन यूज़ करते हैं तो इसमें कॉन्फ़िगरेशन में प्रॉब्लम आती है, इसलिए एक बार इंस्टॉल किया है आपने तो दोबारा अनइंस्टॉल ना करें, क्योंकि बाद में ये इंस्टॉल नहीं होगा। बाकी आप सेवन वगैरह में कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। जो मेन चीज़ थी मैंने बता दी। अब कैसे करें, तो ये हमारे साथ एक पेज खुल गया है, इस पर हम अब क्लिक करेंगे यहाँ पर ऑन विंडो पर। ऑन विंडो पर क्लिक किया। अब देखिए यहाँ पे आपको बहुत सारी भाषा मिल जाएगी, बंगाली, ग्रीक, कनाडा, तमिल, हिंदी, गुजराती, मलयालम, नेपाली, पंजाबी, संस्कृत, तेलुगु, उर्दू। तो जो भी भाषा आपको चाहिए उस पर आप क्लिक करेंगे। तो मुझे केवल हिंदी चाहिए इसलिए मैं हिंदी पे क्लिक कर रहा हूँ। जितनी भाषा आप उतने पे क्लिक कर सकते हैं।
अब यहाँ एग्री पर क्लिक करूँगा मैं और फिर डाउनलोड पर क्लिक करूँगा। ये मैंने डाउनलोड पर क्लिक किया। कहाँ सेव करना है पूछ रहा है, सेव कर लेता हूँ, या सेटिंग नहीं होगी तो अपने आप वो सेव हो जाएगी। जब यहाँ पे देखिए सेव हो गई फाइल, गूगल क्रोम यूज़ कर रहा हूँ मैं। इस पर मैं डबल क्लिक करूँगा, पूछ रहा है इंस्टॉल होने के लिए, मैं करूँगा यस, और देखिए ये डाउनलोड हो गया और कुछ ही सेकंड में ये आपकी फ़ाइल डाउनलोड हो जाएगी। तो ये डाउनलोड हो रहा है, थोड़ा ही समय लगेगा, थोड़ा सा आपका डाटा यूज़ होगा, क्योंकि सभी आजकल इंटरनेट यूज़ करते हैं तो इंटरनेट तो होती है, आपको केवल बस डाउनलोड करने के लिए इंटरनेट की आवश्यकता होगी। सारी चीज़ें एक के बाद एक, एक आध दो मिनट में डाउनलोड हो जाएगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो देखिए इंस्टॉलेशन कंप्लीट, मतलब डाउनलोड हो चुकी है। मैं क्लोज पे क्लिक कर देता हूँ। अब मैं इसे यहाँ से भी बंद कर देता हूँ, ब्राउज़र अपना बंद कर देता हूँ। अब हम आ जाते हैं हमारे डेस्कटॉप पर। अब मैं चालू करता हूँ वर्ड। अब देखिए आपको यहाँ यदि आप देखोगे तो देखिए यहाँ पर इंग्लिश लिखा हुआ है, मतलब लैंग्वेज इंस्टॉल हो गई है आपकी। अब मैं नॉर्मली टाइप करता हूँ, फ़ॉन्ट साइज थोड़ा बढ़ा लेता हूँ मैं, पेज सेटअप भी, I am using Google input. तो देखिए अभी मैंने कोई भी भाषा चेंज नहीं किया है, मतलब यहाँ पे इंग्लिश लिखा हुआ है तो यहाँ इंग्लिश है। अब मैंने इस पर क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे दो भाषा का आ गया, इंग्लिश और हिंदी। अब मैं हिंदी पे क्लिक करूँगा, अब टाइप करूँगा तो देखिए क्या होगा। आपको वैसे ही टाइप करना है जैसे कि हम एसएमएस टाइप करते हैं, सेम उसी प्रकार से, जैसे ज के लिए जे, म के लिए एम, ठीक उसी प्रकार से आपको जैसे मैंने टाइप किया मैं, देखिए ये आपको नीचे सजेशन आते रहेंगे और आप अपने आप उसमें से सेलेक्ट कर रहे होंगे। जैसे लिखता होना चाहता हूँ मैं मैं तो एम ए आई मैं, या मैं एम ए आई मैं। तो देखिए दो नंबर पे है तो हम एरो की से नीचे, नीचे स्पेस करके स्पेस बार दबा देंगे तो अपने आप टाइप आ गया मैं। फिर आपके लिए तो ए आपका चाहिए तो ए पी के आपका, तो नीचे लिखा हुआ पहले नंबर पे आता है तो सिंपली बस आप स्पेस बार दबा दीजिए, अपने आप शब्द वहाँ पे आ जाएगा और आप आगे टाइप करते चलेंगे। मैं गूगल इनपुट टूल उपयोग कर कर रहा हूँ। तो देखिए इसमें आपको मात्राएँ लगाने की ज़रूरत नहीं, आपने हूँ किया तो कौन सा हूँ चाहिए आपको, विथ चंद्रकार बिंदु वगैरह सब ऑटोमेटिक अपने आप आ जाती है। जैसे प्रसन्न लिखना है, प्र स न, तो देखिए ये भी आ गया। तो देखिए ये कितना सिंपल है। तो आप किसी भी भाषा में टाइप कर सकते हो। जब आप हिंदी यूज़ करोगे तो केवल हिंदी में ही टाइप होगा। आप इधर से चाहे कोई भी लैंग्वेज चेंज करें उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपकी कोई भी वर्ड टाइप कर रहे हैं तो उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आपको अपने एम एस वर्ड या सॉफ्टवेयर की जो लैंग्वेज आपने इंस्टॉल की है इंग्लिश की, वो अगर यूज़ करना है तो आपको इसको चेंज करके इंग्लिश पे चेंज करेंगे। तो इंग्लिश पे चेंज करने का देखिए ये एक इसमें आइकॉन भी चालू हो जाता है, ये फ्लोटिंग, यहाँ से हम भाषा चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने अ पे क्लिक किया, मतलब ये हिंदी है, अब इंग्लिश पे कर लूँगा, ये इंग्लिश हो गया। चेंज करने के लिए फिर से देखिए इसमें शॉर्टकट भी है। स्विच करने के लिए आप कंट्रोल जे का यूज़ कर सकते हो। कंट्रोल जे दबाओगे तो हिंदी इंग्लिश पे आप स्विच हो जाओगे, मतलब हिंदी पे आना है तो कंट्रोल जे, इंग्लिश पे आना है तो कंट्रोल जे, इंग्लिश से हिंदी पे जाना है तो कंट्रोल जे, आप शॉर्टकट की का यूज़ कर सकते हो। ठीक, तो मैं आशा करता हूँ कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। बिल्कुल सिंपल टूल है। आपको यदि इंग्लिश हिंदी टाइपिंग नहीं भी आती है तो आप बड़ी आसानी से बिना कुछ गलती किए, मात्रा की भी गलती किए यहाँ तक आप बिल्कुल हिंदी आसानी से टाइप कर सकते हैं। सो बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा। धन्यवाद। लाइक और शेयर ज़रूर करें, पसंद करें। Thank you.